अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान Faizan Raza Qadri आपका इस्तकबाल करता हूँ हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम हिंदुस्तान के मायनाज़ हस्ती और सादात बुखारिया के चश्मो चिराग का जिक्र करेंगे, जिनकी विलायत की रोशनी से कल भी लोग फैज़ पा रहे थे और आज भी आपका फैज़ान करम जारी और सारी है। आज भी आपकी दरगाह शरीफ पर एक पत्थर मौजूद है जो आपकी Zinda Karamat है, जिसे आप अपनी आंखों से देख सकते हैं। दोस्तों, आपका मुबारक नाम हज़रत सैयद अब्दुल्ला है, आपकी कुनियत अबू मोहम्मद और आपका लक़ब बुरहानुद्दीन है और आपका खिताब कुत्बे आलम है। सरकार कुत्बे आलम रदियल्लाहु ताला अन्हो अहमदाबाद के सरज़मीन पर आराम फरमा है, लेकिन आपकी एक ऐसी करामत भी है कि इतनी सदियां गुजर जाने के बाद भी आज भी उसी शान से कायम व दायम है, और वो करामत है एक अजीबो गरीब पत्थर जो आपकी दरगाह शरीफ में मौजूद है। इसके पीछे क्या वाकया है उसे सुने। एक मर्तबा हज़रत सैयदना सरकार कुत्बे आलम रदियल्लाहु ताला अन्हो तहज्जुद की नमाज के लिए अपने मकान से मस्जिद तशरीफ़ ले जा रहे थे। रात का अंधेरा छाया हुआ। आपके मुबारक पैर से कोई चीज़ टकराई, जैसे ही आपको ठोकर लगी तो आपने इरशाद फरमाया कि ये लोहा है, लकड़ी है, पत्थर है या कुछ और। आप इतना फरमा कर नमाज के लिए तशरीफ़ ले गए। जब सुबह का उजाला हुआ तो लोगों ने देखा जो बात सरकार कुत्बे आलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी मुबारक ज़बान से फरमाया था कि ये लोहा है, लकड़ी है, पत्थर है या कुछ और, वो चीज़ इन सब चीज़ों में तब्दील हो गई। उस चीज़ में कुछ हिस्सा लोहे का है, कुछ हिस्सा लकड़ी का है, कुछ हिस्सा पत्थर का, जैसे कि आपने फरमाया था कि या कुछ और, तो एक हिस्सा उस पत्थर का ऐसा भी है कि आज तक किसी को पता ना चला कि वो चीज़ क्या है। इस अजीबो गरीब पत्थर की शोहरत हुई तो उसे देखने के लिए लोगों की बहुत भीड़ बढ़ने लगी। अल्लाह वाले हमेशा अपने आप को दुनियादारों से दूर रखते हैं, इसलिए आपने फरमाया इस पत्थर को एक कुएं में डाल दो। और साथ ही आपने ये भी फरमाया कि जो कोई इस पत्थर को कुएं से निकालेगा उसकी नस्ल आगे नहीं बढ़ेगी, खत्म हो जाएगी। आपके फरमान पर अमल करते हुए खादिमों ने पत्थर को कुएं में डाल दिया। एक लंबा अरसा गुजर गया। सरकार कुत्बे आलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के विसाल शरीफ के बाद आपके शाहजादे हज़रत शाह पीर रहमतुल्लाह अलैह के अकीदतमंद एक हिजड़े ने उस कुएं से पत्थर को निकाला और फिर से लोगों को सरकार कुत्बे आलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की Zinda Karamat को देखने का मौका मिला। ये मुबारक पत्थर आपकी दरगाह शरीफ के एक कमरे में है। लोग यहाँ आकर इस पत्थर की ज़ियारत भी करते हैं और उसे उठाते भी हैं। लोग अपनी अकीदत के एतबार से ऐसा कहते हैं कि जो कोई अपनी किसी जायज़ मुराद को दिल में रखते हुए इस पत्थर को उठाए तो अगर वह ख्वाहिश जल्दी पूरी होने वाली हो तो पत्थर आसानी के साथ उठ जाता है और अगर किसी सबक ताखिर होने वाली हो तो पत्थर भारी महसूस होता है और उठता नहीं है। शहंशाह हुमायूं जब गुजरात में था तो उसने सरकार कुत्बे आलम रदी अल्लाह ताला अन्हो के मज़ार पर हाजिरी दी और उस करामती पत्थर को देखा और ताज्जुब का इजहार किया और कहा, मैंने ऐसी अजीबो गरीब चीज़ आज तक दुनिया में नहीं देखी। तो नाजरीन, आज भी अहमदाबाद में कुत्बे आलम दरगाह पर इस मुबारक पत्थर की ज़ियारत की जाती है।